लीव और forget दोनों ऐसे वर्ब्स हैं जिनका यूज़ हम तब करते हैं जब हम अपने साथ कोई चीज़ ले जाना भूल जाते हैं, लेकिन इन दोनों वर्ब्स का यूज़ अलग कॉन्टेक्स्ट में होता है जो हम आज इस वीडियो में सीखने वाले हैं। Forget का यूज़ हम तब करते हैं जब हम कोई चीज़ कहीं भूल गए हैं, लेकिन हम लोकेशन मेंशन नहीं कर रहे हैं कि हम कहाँ पर भूले हैं। हम सिंपली ये बोल रहे हैं कि हम कोई चीज़ भूल गए हैं। For example, I forgot my car keys या फिर I forgot my glasses.
तो लीव का यूज़ हम तब करते हैं जब हमें ये बताना हो कि हम एक पर्टिकुलर चीज़ कहाँ पर भूले हैं, यानी कि वहाँ पर हम लोकेशन को स्पेसिफाई करेंगे। इसके कुछ एग्जाम्पल सेंटेंस, अगर मुझे बोलना हो कि मैं अपनी गाड़ी की चाबी ऑफिस भूल गया तो मैं इसे बोलूँगा I left my car keys in the office. अगर मुझे ये बोलना हो मैं अपने ग्लासेस अपनी क्लासरूम में भूल गया तो मैं बोलूँगा I left my glasses in the classroom.
तो आपको ये बात ज़रूर याद रखनी है कि लीव का यूज़ करते वक्त आपने लोकेशन ज़रूर मेंशन करनी है। अगर आप खाली ये बोल देंगे I left my car keys तो वो इनकरेक्ट सेंटेंस होगा। और इसी तरह forget के साथ आपको लोकेशन मेंशन नहीं करनी है। अगर आप बोलते हैं I forgot my car keys at home तो वो भी एक इनकरेक्ट सेंटेंस होगा।
और एक चीज़ और याद रखना, अगर आप कोई चीज़ कहीं पर जानबूझकर छोड़ के जा रहे हैं तो वहाँ पर आप लीव का यूज़ करेंगे। इसको हम एक सिचुएशन से समझते हैं। मान लीजिए आपका फ़ोन चार्ज नहीं था, आप थोड़ी देर के लिए फ़ोन अपने घर पे छोड़ के चले गए ताकि वो चार्ज हो जाए, तो वहाँ पर आप लीव का यूज़ करेंगे। तो आप बोलेंगे I left my phone at home.
इसके कुछ और एग्जाम्पल सेंटेंसेस। हमने बच्चों को घर पर छोड़ने का फैसला किया। We decided to leave the kids at home. हमने अपने बैग्स कार में छोड़ दिए। We left our bags in the car. तो ये दोनों ही एक्शन हमने जानबूझकर किए, डेलिबरेटली किए। अब आप कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए कि इस सेंटेंस में आप लीव का यूज़ करेंगे या फिर forget का। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।